I am Doctor Alpna Johri, Associate Professor Botany, JTB Government Girls College, Kota. आज का टॉपिक है फैमिली Rubiaceae. सिस्टमैटिक पोजीशन अगर हम इस फैमिली की देखें तो डिवीज़न एंजियोस्पर्मी, एंजियोस्पर्मी यानी ओव्यूल्स ओवरी के अंदर होते हैं इसमें। सब डिवीज़न डाइकोटाइलिडनी यानी कॉटिलिडन्स दो, वैस्कुलर बंडल ओपन और रिंग में अरेंज्ड होते हैं। सेकेंडरी ग्रोथ नॉर्मल होती है इसमें और लीव्स में रेटिकुलेट वेनेशन पाया जाता है। फ्लावर टेट्रामेरस या पेंटामेरस होते हैं। क्लास गैमोपेटली यानी पेटल्स फ्यूज्ड होते हैं, आपस में जुड़े हुए होते हैं। सीरीज इनफेरी यानी ओवरी इंफीरियर होती है इसमें। और ऑर्डर रूबिएल्स, रूबिएल्स ऑर्डर के जो फ्लावर होते हैं वो रेगुलर या इरेगुलर हो सकते हैं। स्टैमन्स एपिपेटलस होते हैं। फैमिली Rubiaceae, इस फैमिली में अधिकतर हर्ब्स या ट्रीज होते हैं। लीव्स ऑल्टरनेट या अपोजिट, इंटरपेटियोलर या इंट्रापेटियोलर स्टिप्यूल्स इसमें पाए जाते हैं। इन्फ्लोरेसेंस साइमोज होती है। फ्लावर्स टेट्रा या पेंटामेरस होते हैं। बाइसेक्सुअल, एक्टिनोमॉर्फिक और एपिगाइनस होते हैं। Petals fused, stamens epipetalous, introrse, ovary inferior bilocular होती है। फ्रूट कैप्सूल या बेरी होता है। डिस्ट्रीब्यूशन अगर हम इस फैमिली का देखें तो इस फैमिली में 500 जेनरा, 551 स्पीशीज़ इंडिया में पाई जाती हैं। इस फैमिली के प्लांट्स ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल और टेम्परेट रीजन्स में पाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे इनकी हैबिट क्या होती है, यानी प्रकृति क्या होती है। ये पेरिनियल ट्रीज़ होते हैं, बहुवर्षीय ट्रीज़ होते हैं, जैसे मोरिंडा, एडिना स्पीशीज़। अधिकतर श्रब्स होते हैं इसमें, जैसे Gardenia species, Ixora species, Mussaenda and Himalia, और कुछ हर्ब्स भी होते हैं। रूट इनमें टेप रूट पाई जाती है, मूसला जड़ें पाई जाती हैं जो कि ब्रांच्ड होती हैं। स्टेम एरियल वाईवीए इरेक्ट, सीधा खड़ा हुआ और सिलेंड्रिकल या एंगुलर हो सकता है। ये हर्बेशियस या वुडी होते हैं या कई बार ट्विनिंग भी हो सकते हैं। स्टेम इनके ट्विनिंग होते हैं, यानी वो सपोर्ट पर लिपटते हुए ऊपर चढ़ते हैं। क्लाइंबर भी हो सकते हैं, जैसे हुक लाइक स्ट्रक्चर्स के द्वारा क्लाइंब कर सकते हैं, ये ऊपर चढ़ सकते हैं। स्टेम ब्रांच्ड, सॉलिड, हेयरी या स्मूथ हो सकता है और इसका अपर पोर्शन ग्रीन होता है। लीव्स अगर इनकी हम देखें तो कोलाइन एंड रेमल यानी मेन स्टेम पर भी होंगी और लेटरल ब्रांचेस पर भी होती हैं। ऑपोजिट या वर्ल्ड यानी एक नोट पर दो लीव्स होंगी या फिर एक नोट पर दो से अधिक लीव्स भी हो सकती हैं। और लीव्स इनकी सिंपल और स्टिपुलेट होती हैं, स्टिप्यूल पाया जाता है उनमें। और ये स्टिप्यूल इंटरपेटियोलर या इंट्रापेटियोलर हो सकता है। इंटरपेटियोलर मतलब दो पेटियोल के बीच में, इंट्रापेटियोलर पेटियोल के अंदर की तरफ।
इंटरपेटियोलर स्टिप्यूल्स वो होते हैं जो दो लीव्स के बीच में पाए जाते हैं, जैसे ऑपोजिट लीव्स हैं उनके बीच में पाए जाते हैं, जैसे इक्सोरा में, मुसेंडा में इंटरपेटियोलर स्टिप्यूल्स पाए जाते हैं। ये स्टिप्यूल्स लीफी या ब्रिसल लाइक हो सकते हैं। लीव्स पेटियोलेट होती हैं, लीफ में पेटियोल पाया जाता है। लेंसियोलेट या ओवेट हो सकती हैं। लेंसियोलेट चौड़ाई की तुलना में लंबाई अधिक होती है। एंटायर यानी इनके जो मार्जिन्स हैं वो स्मूथ होते हैं, एपेक्स पॉइंटेड होता है और वेनेशन यूनिकोस्टेट रेटिकुलेट होता है, यानी एक प्रोमिनेंट मिडवेन होती है एक और उससे लेटरल ब्रांचेस निकलती हैं। इन्फ्लोरेसेंस इसका अगर हम देखें तो सॉलिटरी भी हो सकता है, यानी सिंगल फ्लावर लीफ की एक्सिल में लगा रहता है, या फिर टर्मिनल साइम भी हो सकता है। टर्मिनल एंड पर एक साइम पाया जाता है, या मल्टीपेरस साइम, मल्टीपेरस या पॉलीकेजियल साइम भी कह सकते हैं इसको, जिसमें एक मेन एक्सेस पर फ्लावर होता है और फिर लेटरल साइड में चारों तरफ एक वॉल बनता है जिस पर वापस से साइम लगे रहते हैं, तो इसको मल्टीपेरस साइम कहते हैं। और हर एक ब्रांच एक हेलिकॉइड साइम होती है। जो लेटरल ब्रांचेज होती हैं उसमें सारे फ्लावर्स एक ही तरफ निकलते हैं, तो वो एक हेलिक्स की फॉर्म में आ जाती हैं, तो इसको कहते हैं हेलिकॉइड साइम, जैसे हिमेलिया पेटेंस में होता है। पेनिकल्ड साइम कॉफिया अरेबिका में पाया जाता है। पेनिकल्ड यानी ब्रांच्ड साइम कह सकते हैं इसको, कई सारे साइम एक साथ लगे रहते हैं। फ्लावर ब्रैक्टिएट या ई ब्रैक्टिएट हो सकता है, पेडिसिलेट होता है या फिर सेसाइल भी हो सकता है, बाइसेक्सुअल होता है, दोनों मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स एक ही फ्लावर में पाए जाते हैं, रेयरली यूनिसेक्सुअल होता है। ये फ्लावर एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं, लेकिन कभी-कभी जाइगोमॉर्फिक भी हो सकते हैं। एक्टिनोमॉर्फिक जैसा कि आपको मालूम ही है, किसी भी प्लेन से काटेंगे तो दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड हो जाता है, और जाइगोमॉर्फिक में केवल एक प्लेन ऐसा होता है जब दो इक्वल हाफ्स में वो फ्लावर डिवाइड होता है। फ्लावर कंप्लीट होता है, सारे वर्ल्स इसमें पाए जाते हैं। ये टेट्रा या पेंटामेरस हो सकता है, यानी जो इसके फ्लोरल पार्ट्स हैं वो फोर के मल्टीपल में या फाइव के मल्टीपल में होते हैं। फ्लावर एपीगाइनस यानी ओवरी इंफीरियर होती है, इसमें साइक्लिक होता है, वॉल में लगे हुए होते हैं सारे फ्लोरल पार्ट्स। इसके बाद अगर हम इसके कैलिक्स देखें यानी बाह्य दलपुंज, तो बाह्य दलपत्र या सेपल्स फोर टू फाइव हो सकते हैं और आपस में फ्यूज्ड होते हैं। इनमें वॉल्वेट एस्टिवेशन पाया जाता है, यानी सेपल्स के मार्जिन पर कोई ओवरलैपिंग नहीं दिखाई देगी। परसिस्टेंट होते हैं, लंबे समय तक उस पर लगे रहते हैं। कई बार एक सेपल मॉडिफाई होकर के एक बड़ा ब्रैक्ट लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, जैसे मुसेंडा स्पीशीज़ में आप देखेंगे।
कोरोला या दलपुंज, इसमें पेटल्स फोर टू फाइव हो सकते हैं, गैमोपेटलस होते हैं। ये पेटल्स आपस में जुड़े होते हैं, लोब्ड हो सकते हैं या फिर फनल शेप कीप के आकार के हो सकते हैं या कई बार ट्यूब्यूलर भी हो सकते हैं, छोटी ट्यूब के फॉर्म में। एस्टिवेशन इसमें वॉल्वेट या इम्ब्रिकेट या ट्विस्टेड कोई भी हो सकता है। अलग अलग प्लांट्स में अलग अलग तरीके का एस्टिवेशन दिखाई देगा उनके कोरोला में। एंड्रोशियम या पुमंग, इनमें फोर टू फाइव स्टेमन्स हो सकते हैं, पुंकेसर चार से लेकर के पाँच तक हो सकते हैं, कई बार बहुत ज़्यादा भी हो सकते हैं, जैसे गार्डेनिया स्पीशीज़ में ये पेटल से अटैच्ड होते हैं, एपीपेटलस होते हैं और पेटल से ऑल्टरनेट कंडीशन में प्रेजेंट होते हैं। इसमें जो पेटल्स होते हैं वो एक ट्यूब बनाते हैं पहले और फिर स्प्रेडिंग फॉर्म में रहते हैं, तो कोरोला ट्यूब के माउथ पर स्टेमन्स लगे होते हैं। एंथर डाइथिकस होते हैं, द्विकोष्ठी होते हैं, बेसिफिक्स्ड या डॉर्सीफिक्स्ड हो सकते हैं। स्टेमन का फिलामेंट है एंथर के बेस से या फिर डॉर्सल साइड से अटैच्ड होता है। ये इंट्रॉर्स होते हैं, अंदर की तरफ होते हैं बट कंडीशन में। एंथर्स में लॉन्गिट्यूडनल डेहिसेंस देखा जाता है। गाइनोशियम या जायांग बाइकार्पलरी, द्विअंडपी, यानी दो कार्पल्स होते हैं, दो लीफ मॉडिफाई होकर के फ्यूज हो जाती हैं और कार्पल बनाती हैं। तो बाइकार्पलरी सिनकार्पस कंडीशन यहाँ पर होती है, यानी दोनों कार्पल्स फ्यूज्ड होते हैं। बहुत रेयर कंडीशन में पॉलीकार्पलरी कंडीशन दिखाई देती है, यानी दोनों कार्पल्स अलग अलग होते हैं। ओवरी इसमें इंफीरियर होती है, थैलेमस पर ओवरी सबसे नीचे होती है, बाकी सारे जो पार्ट्स हैं वो ओवरी से ऊपर होते हैं। बहुत कम केसेस में ये हाफ इंफीरियर भी हो सकती है। जो थैलेमस है एक कप शेप्ड स्ट्रक्चर बनाता है, उसके रिम पर सेपल्स पेटल्स पाए जाते हैं और ओवरी नीचे की तरफ होती है, जैसे सिनेप्टेंथेरा स्पीशीज़ में, या फिर कई बार सुपीरियर भी हो सकती है। ओवरी वैसे तो बाइलोक्यूलर होती है, लेकिन कई बार यूनिलोक्यूलर भी हो सकती है। इसमें एक्साइल प्लेसेंटेशन पाया जाता है, लेकिन गार्डेनिया स्पीशीज़ में पेराइटल प्लेसेंटेशन पाया जाता है। Ovules one to many in each locule, हर एक लॉक्यूल में एक या एक से अधिक हो सकते हैं और ये एनाट्रोपस टाइप के होते हैं। ओव्यूल पूरा उल्टा हो जाता है। स्टाइल इसमें वन होती है और जो कि दो में डिवाइडेड हो सकती है या फिर कई में डिवाइडेड हो सकती है, लंबी होती है। स्टिग्मा सिंपल या बाइलोब्ड होता है। फ्रूट अगर हम इसका देखें तो फ्रूट इसका बेरी या कैप्सुलर हो सकता है, जैसे एनोटिस स्पीशीज़ में। सीड एंडोस्पर्मिक होते हैं, यानी उनमें एंडोस्पर्म पाया जाता है। कई बार विंग्ड भी होते हैं सीड्स, विंग पाया जाता है इनमें। फ्लोरल फार्मूला एक्टिनोमॉर्फिक या फिर कई बार जाइगोमॉर्फिक फ्लावर होता है, बाइसेक्सुअल कैलिक्स फोर या फाइव होते हैं जो कि आपस में फ्यूज्ड होते हैं। इसी तरीके से कोरोला भी फोर टू फाइव हो सकते हैं और आपस में फ्यूज्ड होते हैं। एंड्रोशियम जो स्टेमन्स हैं वो भी फोर टू फाइव हो सकते हैं और एपीपेटलस होते हैं। इसी कारण से ये ऊपर एक कनेक्शन दिखाया है कोरोला और एंड्रोशियम के साथ। गाइनोशियम टू टू फाइव और ओवरी इन्फीरियर होती है। तो बार इसमें ऊपर की तरफ लगाएंगे। ये आप देख रहे हैं बहुत कॉमन प्लांट है फैमिली Rubiaceae का। आपने कई गार्डन्स में ये प्लांट देखा होगा, इक्सोरा कॉक्सीनिया। आप देख रहे हैं फ्लावर टेट्रामेरस है, फोर पेटल्स इसमें दिखाई दे रहे हैं आपको, फोर स्टेमन्स दिखाई दे रहे हैं जो कि कोरोला की जो ट्यूब है उसके माउथ पर, कोरोला नीचे से देख रहे हैं आप ट्यूबुलर फॉर्म में आता है, फिर ऊपर जाके स्प्रेड हो जाता है। तो जो नेक है, जो माउथ है कोरोला ट्यूब का, वहाँ पर आपको स्टेमन्स दिखाई दे रहे हैं। डिटेल में अगर हम इक्सोरा को देखते हैं तो इक्सोरा की ये ट्विग दिखाई दे रही है आपको, और इसमें जो फ्लावर का एलएस काटने पर स्टेमन्स कोरोला ट्यूब के माउथ पर दिखाई दे रहा है। ओवरी इंफीरियर होती है इसमें। कोरोला पहले ट्यूब बनाता है, ऊपर जाके स्प्रेड हो जाते हैं। एंथर्स डायथीकस होते हैं इसमें और लॉन्गिट्यूडनल डेहिसेंस होता है, तो लॉन्गिट्यूडनल स्लिट दिखाई दे रही है एंथर में। गाइनोशियम में ओवरी, स्टाइल और स्टिग्मा, स्टिग्मा बाइफिड है। ओवरी का ट्रांसवर्स सेक्शन काटने पर बाइकार्पलरी सिनकार्पस कंडीशन दिखाई दे रही है जो कि बाइलॉक्यूलर है, दो लॉक्यूल्स हैं इसमें और हर एक लॉक्यूल में एक ओव्यूल दिखाई दे रहा है। फ्लोरल फार्मूला अगर हम इसका देखें तो flower bracteate, bracteolate, complete, actinomorphic, bisexual दिखाई दे रहा है। यहाँ पर फोर सेपल्स हैं जो कि वॉल्वेट हैं, पेटल्स फोर जो कि ट्विस्टेड कंडीशन में दिखाई दे रहे हैं, एक मार्जिन अंदर एक मार्जिन बाहर, फ्यूज्ड हैं आपस में, सेपल्स भी आपस में फ्यूज्ड हैं और पेटल्स भी आपस में फ्यूज्ड हैं। स्टेमन्स एपीपेटलस हैं यानी पेटल से अटैच्ड हैं, जुड़े हुए दिखाई दे रहे हैं। और gynoecium bicarpellary syncarpous bilocular with axile placentation यहाँ इस फ्लोरल डायग्राम में हम देख सकते हैं। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस अगर इस हम फैमिली की देखें तो इस, इस फैमिली में कई प्लांट्स ऑर्नामेंटल हैं या फिर मेडिसिनल प्लांट्स भी हैं और कुछ बीवरेज प्लांट्स भी हैं।
जैसे गार्डेनिया, इक्सोरा, मुसेंडा, हिमेलिया, इनके फ्लावर्स बहुत ही सुंदर होते हैं। इस कारण से इन्हें गार्डन में ऑर्नामेंटल प्लांट्स की तरीके से लगाया जाता है गार्डन की शोभा बढ़ाने के लिए। मेडिसिनल प्लांट्स जैसे Cinchona officinalis and Rubia cordifolia. Cinchona officinalis की बार्क से एक एल्कलॉइड निकलता है जिसको क्विनीन कहते हैं और ये मलेरिया के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसी तरीके से रूबिया कॉर्डिफोलिया की जो रूट्स हैं उनका भी मेडिसिनल यूज़ है। बीवेरेजेस प्लांट्स जैसे कि Coffea arabica, Coffea robusta and Coffea liberica, इनके सीड्स को भून करके और पीस करके कॉफ़ी पाउडर बनाया जाता है। आपको कॉफ़िया अरेबिका के प्लांट्स दिखाई दे रहे हैं, एक में फ्लावरिंग हो रही है और दूसरे में फ्रूटिंग हो रही है। तो ये जो रेड कलर के फ्रूट्स हैं, इनमें से जो सीड्स निकलते हैं उनको ही रोस्ट करके और पीस करके कॉफ़ी पाउडर बनता है। ये है हिमेलिया पेटेंस, जो कि श्रब है, एक झाड़ी है और इसको काफ़ी गार्डन में लगाया जाता है। इसकी हेज भी बनाई जाती है और इसके जो ट्यूबुलर फ्लावर्स हैं फ्लेम की तरीके से दिखाई देती है। बहुत सुंदर इसका आग जैसा कलर होता है, फ्लेम की तरीके से दिखाई देते हैं। ये सिनकोना ऑफिसिनेलिस, जिससे आपको मालूम ही है क्विनीन मिलता है, मलेरिया की medicine. Affinities of the family. Rubiaceae कई फैमिली से एफिनिटी रखती है, जैसे एडोक्सेसी। एडोक्सेसी से इसकी काफ़ी रिजेम्बलेंस है। इसके अलावा कैप्रीफोलिएसी से भी इसकी रिजेम्बलेंस है, क्योंकि इसमें इंफीरियर ओवरी पाई जाती है, एक्टिनोमॉर्फिक हर्मेफ्रोडाइट फ्लावर्स पाए जाते हैं, इनकी इन्फ्लोरेसेंस भी सेम एक जैसी ही होती है। Rubiaceae लोगेनिएसी से भी संबंध रखती है। फैमिली लोगेनिएसी में भी वेल डेवलप्ड स्टिप्यूल्स होते हैं, जैसा कि इस फैमिली में होते हैं। उसी तरीके से ग्लैंडुलर ट्राइकोम्स होते हैं, न्यूक्लियर एंडोस्पर्म दोनों फैमिलीज में पाया जाता है। बस अंतर ये है कि लोगेनिएसी में ओवरी सुपीरियर होती है और Rubiaceae में ओवरी इंफीरियर होती है। इसके अलावा बेसे ने ऑर्डर रूबियल्स को अम्बेलेल्स से भी कंपेयर करा है। उन्होंने बताया कि जो रूबियल्स ऑर्डर है इसका ओरिजिन अम्बेलेल से हुआ है, क्योंकि इसमें भी अम्बेलेल्स की तरीके से फ्लावर एक जगह एग्रीगेट इकट्ठे रहते हैं। इसके अलावा कैलिक्स, कोरोला, स्टेमन्स और कार्पल्स का नंबर कम है। दोनों में ही एपिगाइनस फ्लावर हैं, यानी अम्बेलेल्स में भी और रूबियल्स में भी। इस फैमिली के प्रिमिटिव और एडवांस कैरेक्टर कौन-कौन से हैं? प्रिमिटिव कैरेक्टर यानी ये ट्रीज या श्रब्स होते हैं।
इनमें लीफ सिंपल स्टिपुलेट होती हैं, फ्लावर बाइसेक्सुअल होते हैं, हर्मेफ्रोडाइट और एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं, स्टेमेंस पॉलीएंड्रस होते हैं, अलग-अलग होते हैं आपस में, सीड्स एंडोस्पर्मिक हैं। तो ये सारे इसके प्रिमिटिव कैरेक्टर हैं, जबकि एडवांस कैरेक्टर क्या हैं इनके? इस फैमिली में कुछ हर्ब्स भी पाए जाते हैं। लीव्स इनकी ऑपोजिट या वर्ल्ड होती हैं। फ्लावर एपीगाइनस, रेयरली यूनिसेक्सुअल या जाइगोमॉर्फिक। वैसे तो अधिकतर इसमें फ्लावर बाइसेक्सुअल हैं और इस कारण से इसके ये, इसका ये प्रिमिटिव कैरेक्टर है, लेकिन क्योंकि कुछ फ्लावर्स इसमें यूनिसेक्सुअल भी हैं तो ये इसका एडवांस कैरेक्टर हो गया। इसी तरीके से एक्टिनोमॉर्फिक इसका प्रिमिटिव कैरेक्टर है, लेकिन जाइगोमॉर्फिक फ्लावर भी हैं कुछ प्लांट्स में, तो ये इसका एडवांस कैरेक्टर है। कैलिक्स भी आपस में फ्यूज्ड होते हैं, कोरोला भी आपस में फ्यूज्ड होते हैं, तो ये एडवांस कैरेक्टर है। स्टेमेंस एपीपेटलस होते हैं। Number of carpel reduce to two, carpel का नंबर बहुत कम है। फ्रूट इसमें सिंपल होता है। Thank you.